नमस्कार, बहुत बड़ी खबर है। प्रधानमंत्री Narendra modi आज Article 370 पर जो Kashmir में बदलाव हुए हैं और उसके बाद पहली बार आज रात 8 बजे देश को संबोधित करेंगे। पूरा विश्व उनको सुनने के लिए लालायित है कि क्या बड़ी घोषणा कर सकते हैं, क्योंकि जब भी प्रधानमंत्री देश को संबोधित करते हैं तो उसमें कुछ नया होता है। आपको बता दें आज आठवां महीना है, आठ तारीख है और आठ बजे ये बहुत बड़ा घटनाक्रम है। और उससे पहले गृह मंत्री अमित शाह प्रधानमंत्री Narendra modi से मिले और वहीं आज अभी-अभी कुछ देर पहले हमारे पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी को भारत रत्न देने के समारोह में वहां पर उपस्थित थे। तो आठ बजे सबको इंतजार रहेगा कि प्रधानमंत्री क्या ऐलान करेंगे, Kashmir के संदर्भ में क्या संबोधित करेंगे। उसके बाद आपको बता दें कि सबसे बड़ा घटनाक्रम ये है कि जो पलटू राम कहे जाते हैं Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, उन्होंने इतना बड़ा यू टर्न ले लिया है कि वो सोच रहे थे कि मैं अगर विरोध करूंगा तो शायद मैं चुनाव जीत सकता हूं, लेकिन जब हवा देखी, लहर देखी पब्लिक की, तो हमारे पलटू राम नीतीश चाचा परेशान हो गए और अब उन्होंने कहा है कि केंद्र सरकार के कदम से हम सहमत हैं और उसका समर्थन करते हैं। आपने देखा होगा कि किस तरीके से उन्होंने उस समय कहा था कि हम इसका विरोध करेंगे, लेकिन अब नीतीश बाबू को भी समझ में आ गया कि जनता तो Modi के साथ खड़ी है और चट्टान की तरह खड़ी है। प्रधानमंत्री Narendra modi का संबोधन है, पलटू राम का समर्थन हो गया। वहीं कांग्रेस पार्टी के जो लोकसभा में उन्होंने सदन का नेता चुना है, वो आपको बता दें कि उनका नाम है अधीर रंजन चौधरी, जिन्होंने किस तरीके से अमित शाह के सामने जब स्पीच दे रहे थे तो उन्होंने तर्क दिया था कि इंटरनल मामला कैसे BJP सरकार ने इस पर फैसला ले लिया, लेकिन अब वो फिर वो पलट गए हैं। उनको जब पूरी जनता का गुस्सा का सामना करना पड़ा तो पता चला उन्होंने कहा कि भारत का इंटरनल मैटर है, इस पर किसी और से समझौता नहीं करना पड़ा। देखते हैं, आप वेट करते हैं आठ बजे। जय हिंद, जय भारत।